हेलो स्टूडेंट्स, तो आज अपने कर रहे हैं क्लास नाइन्थ के लिए लेसन नंबर नाइन। तो लेसन नंबर नाइन से पहले अपनों ने जो आठवां लेसन किया था उसमें अपनों ने पढ़ा था बल तथा अपने ने गति के बारे में पढ़ा था। क्या किया था? गति की कितनी समीकरणें की थी? तीन समीकरणें की थी। तो वो तो वहाँ समीकरणें थी। अब अपने क्या करेंगे? नियम के बारे में पढ़ेंगे इस लेसन में, और किसके बारे में? बल के बारे में। देखो यहाँ पे आगे देखो क्या लिखा हुआ, पिछले अध्याय में हमने एक सरल रेखा में वस्तु की गति, स्थिति, वेग, त्वरण के आधार पर वस्तु की गति का वर्णन किया। देखो जैसा मैंने अभी अभी तुम बताया है कि अपनों ने क्या क्या पढ़ा था, त्वरण, गति, चाल, वेग, विस्थापन, उन सब चीज़ों का वर्णन किया था। हमने देखा कि ऐसी गति में कभी एक रूपता होती है तो कभी नहीं, एक रूपता होती है। देखो अगर टाइम पीरियड बिल्कुल बराबर दो चीज़ें हैं, ठीक है, बिल्कुल बराबर चाल से चल रही हैं, उनका समय जैसे जैसे बढ़ रहा है वैसे ही उसके बराबर में उसकी चाल बढ़ रही है, तो वो उसमें क्या होगी? एक रूपता होगी, अदरवाइज नहीं होगी। लेकिन अभी हमने ये चर्चा नहीं कि गति का कारण क्या होता है। देखो अपनों ने क्या किया, जैसे ये एक पॉइंट है, यहाँ कोई वस्तु है, ये यहाँ से लेके इस पॉइंट तक चली गई, क्या हुआ? गति हुई, ठीक है, आप मतलब स्थान परिवर्तन हुआ तो अपने उसको क्या कह दिया कि वस्तु ने क्या की? गति की। लेकिन उस गति का कारण क्या था वो अपनों ने अभी तक नहीं पता अपने को। देखो यहाँ तक हो गया कि गति का कारण क्या होता है। अब उसके बाद देखते हैं अपने समय के साथ वस्तु की चाल क्यों बदलती है, सेकंड क्वेश्चन आ गया। फिर उसके बाद क्या है, क्या सभी प्रकार की गतियों का कोई कारण होता है? यदि ऐसा कारण है तो कारण का स्वभाव क्या है। तो ऐसे ही मतलब इस लेसन में अपने इन सब जो क्वेश्चन हैं जिनके आंसर अपने देखेंगे। देखो सबसे पहले सदियों से बोल रहे हैं, सदियों से गति और इसके कारणों ने वैज्ञानिकों और दार्शनिकों को उलझा रखा है। मतलब गति होती है, किस कारण से होती है, क्यों हो रही है, इसके बारे में अभी तक प्रॉपर किसी को पता नहीं है, ठीक है। देखो जैसे फर्श पर रखी एक गेंद को धीमे से ठोकर लगाने पर, देखो यहाँ पे मान लो ये अपने पास एक गेंद है, ठीक है, इसको अपने ने क्या किया, यहाँ से पैर मार दिया, ठीक है, जाते जाते, तो ये क्या होगी, ये हमेशा के लिए गतिशील नहीं होगी। देखो फर्श पर रखी एक गेंद को धीमे से ठोकर लगाने पर वह हमेशा के लिए गतिशील नहीं होगी। ये गेंद है, इसको अपने ने ठोकर लगाई, ये चलती रहेगी चलती रहेगी, लेकिन एक जगह क्या होगी, जहाँ जाकर ये रुक जाएगी। ये हमेशा को, ये तो है नहीं कि आपने एक बार ठोकर मार दी तो साल भर दो साल भर वो चलती रहेगी, ठीक है। ऐसी परिस्थितियों में यह पता चलता है, क्या पता चलता है कि वस्तु रुकी हुई है, तो ये वस्तु की जो विराम की अवस्था है, मतलब उसकी जो स्थिर अवस्था है वही उसकी क्या है, स्वाभाविक अवस्था है। देखो ऐसी मान्यता तब तक बनी रही, कौन सी मान्यता कि वस्तु की विराम अवस्था उसकी स्वाभाविक अवस्था, ये तब तक बनी रही जब तक गैलीलियो और आइजैक न्यूटन नहीं आए। आइजैक न्यूटन, इन्होंने क्या किया था, वस्तुओं की गति के बारे में एक भिन्न संकल्पना प्रस्तुत की थी। जो न्यूटन थे ना, उन्होंने गति के तीन नियम दिए थे। पहले अपनों ने समीकरण की थी, अब इन्होंने गति के तीन नियम दिए थे कि किस प्रकार से गति होती है, तो उसके बारे में अपने आगे पढ़ेंगे। तो तब ये मान्यता जो है इसको मतलब हटा दिया गया। देखो अपने प्रतिदिन के जीवन में देखते हैं कि एक स्थिर वस्तु को गति देने के लिए या गतिशील वस्तु को रोकने के लिए हमें कुछ प्रयास करना पड़ता है।
गेंद है, एक स्थिर जगह पे है, इधर से आप क्या करोगे, जोर से पैर मार दिया, कहाँ जाएगी, आगे की ओर जाएगी, ठीक है। और ऐसे एक वस्तु है आपकी ओर आ रही है जोर से, आप उसको रोकोगे, रोकने के लिए यहाँ आपको कुछ काम करना पड़ेगा तभी रुकेगी वो। तो देखो सामान्य भाषा में इसके लिए हमें शारीरिक प्रयास करना पड़ता है, और इसलिए हम कहते हैं कि हमने वस्तु को गति की अवस्था में लाने के लिए या उसे खींचने, धकेलने या ठोकर लगाने के लिए, ठीक है, लगाना पड़ता है। तो इस सभी ठोकर लगाने की ये जो जितनी भी प्रक्रियाएं कि अपनों ने पैर मार दिया, ठोकर मार दिया, या कोई वस्तु अपने पास आ रही है, अपने उसको किसी चीज़ से रोक रहे हैं, तो ये सब क्या कहलाएगी, ये बल कहलाता है। अपने क्या करते हैं, फोर्स अप्लाई करते हैं, बल अप्लाई करते हैं उस पर। तो यही क्या कहलाती है, बल की अवधारणा पर आधारित है। अब हम बल के विषय में विचार करते हैं कि ये वास्तव में बल न तो किसी ने देखा है। देखो बल सबसे पहले अपने क्या करते हैं, यहाँ पे बात हो रही थी बल के बारे में कि बल जो है ना उसको ना तो किसी ने देखा है, ना चखा है, ना ही महसूस किया। अब आपके सामने कोई गेंद पड़ी है, ठोकर मार के चले जाओगे, कोई है तो उसका कोई टेस्ट थोड़ी है, उसको आपने कोई फील थोड़ी की है कि कैसी है। तो हालाँकि बल का प्रभाव हम देखते हैं कि अपने ने ठोकर लगाई किसी चीज़ को तो वो क्या होगी, आगे की तरफ चली जाती है या जिस तरफ ठोकर लगाओगे उसी दिशा में जाएगी। तो हम इसका क्या करें, इसका जो प्रभाव है, जो इफेक्ट है, वो अपने को देखने को मिलता है। तो किसी भी वस्तु पर बल लगाने पर क्या होता है, यह जानकर हम बल की व्याख्या कर सकते हैं। वस्तु को देखो, वस्तु को खींचना, धकेलना या ठोकर लगाना, ये सभी क्रियाएं क्या कर रही हैं, वस्तु को गति देने की युक्तियां। ये डायग्राम देखो सबसे पहले, ये एक ट्रॉली है, इसको इस साइड की ओर क्या किया जा रहा है, इस पे बल लगाया जा रहा है ताकि ये क्या करे, आगे की ओर बढ़े। तो अपनों ने क्या किया, इसको आगे धकेलने के लिए क्या किया, फोर्स, फोर्स को किसे लिखते हैं, एफ से, एफ फोर्स अप्लाई किया। अब ये अपने पास ड्रॉर है, इसको अपने बाहर की ओर खींचना है तो इस साइड अपने को फोर्स लगाना पड़ेगा खुद की तरफ। तो क्या किया, गति करने के लिए अपने को क्या किया, बल की ज़रूरत पड़ गई, ठीक है। अब नेक्स्ट डायग्राम देखो, ये तो दो हो गए। अब ये देखो यहाँ पे ये एक हॉकी स्टिक है, हॉकी स्टिक से क्या कर रही है, गेंद को ठोकर मारे तो गेंद क्या होगी, पहले तो हॉकी स्टिक के पास थी, फिर थोड़ी सी दूर होगी, तो मतलब गति, तो गेंद ने क्या कर ली, गति कर ली। अब देखो पिछली कक्षाओं में अर्जित ज्ञान के आधार पर आधार पर आप इस बात का परिणाम, आप इस बात से परिचित हैं कि वस्तु के वेग का परिणाम, परिमाण बदलना, परिमाण बदलना मतलब वस्तु की गति क्या होगी, कम हो गई या तेज़ हो गई, ठीक है। तो उसके लिए गति की दिशा बदलने के लिए बल का प्रयोग होता है। आप यह भी देखो, अब आगे देखते हैं, अपने क्या जानते हैं कि एक तो मतलब अगर किसी वस्तु के अपने को चेंज करना है, उसका दिशा चेंज करनी है, तो उसके लिए भी अपने को क्या करना पड़ेगा, बल लगाना पड़ेगा। देखो किसी बल का प्रयोग द्वारा वस्तु के आकार और आकृति भी बदल सकते हैं। सबसे पहले देखो दिशा कैसे बदल सकते हैं। यहाँ गेंद पड़ी है, यहाँ से आके आपने ठोकर मार दी तो कहाँ जाएगी? इधर जाएगी। यहाँ से ठोकर मार दी तो कहाँ जाएगी? इधर जाएगी। और यहाँ से मार दी तो क्या होगा? सीधी निकल जाएगी। तो इस प्रकार से क्या होता है, जो बल अपने बल लगाते हैं वो दिशा निर्धारण भी करता है। अब देखते हैं कि किसी बल के प्रयोग द्वारा वस्तु की आकृति भी बदली जा सकती है। आकृति देखो कैसी ये स्प्रिंग है, इसको अपने यहाँ से और इधर से पकड़ के क्या किया, खींच लिया, तो ये देखो ये बढ़ गया। देखो कहाँ तो इसकी लेंथ इतनी सी थी, कहाँ ये इतना बड़ा हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार अपने क्या कह सकते हैं कि आकृति बदली जा सकती है। अब आगे देखो कि यहाँ पे गेंद है, ये रही, इस गेंद को अपनों ने यहाँ एक गेंद है, यहाँ से दबाव लगाया, यहाँ से लगाया तो क्या होगी, ये पिचक गई, तो इसकी क्या हो गया, आकृति में परिवर्तन हो गया। ये तो बात होगी कि बल की। अब बल की बात करते हैं कि बल होता कितने प्रकार का है, ठीक है। देखो बल, संतुलित बल और असंतुलित बल। अब बात करते हैं अपने सबसे पहले संतुलित बल की। संतुलित बल सिंपल नाम से याद आ रहा है, नाम से पता चल रहा है कि ऐसा बल जो क्या कर रहा है, संतुलित हो रहा है, और एक कौन सा है, असंतुलित है। देखो संतुलित बल सबसे पहले अपने पढ़ते हैं इसको। इसने क्या किया कि चित्र में देखते हैं, तो अपने सबसे पहले ना अपने डायग्राम ही देख लेते हैं इसमें। देखो ये रहा डायग्राम, ठीक है। इस डायग्राम में ये एक जो पिंड है या कोई भी बॉक्स कह लो या कुछ भी कह लो रखा हुआ है, तो इस पर एक साइड एक्स बल, एक्स बल लग रहा है, एक साइड क्या लग रहा है, वाई बल लग रहा है, ठीक है। यहाँ से कह लो कि एक्स एक रस्सी है और वाई एक रस्सी है, तो दोनों साइड इन रस्सियों से पकड़ के अपने इसको क्या कर रहे हैं, एक साइड इधर खींच रहे हैं, एक साइड इधर खींच रहे हैं। इधर भी एक समान बल लग रहा है और इधर भी लग रहा है, तो वस्तु क्या होगी, अपनी स्थिर अवस्था में रहेगी। वस्तु का जो है उसमें गति नहीं होगी, वस्तु की स्थिति में परिवर्तन नहीं होगा, वस्तु स्थिर अवस्था में रहेगी। और अब अपनों ने मान लिया देखो कि इस साइड जो एक्स की साइड है, इस साइड बल थोड़ा ज़्यादा लग रहा है और इस साइड थोड़ा बल कम लग रहा है, तो क्या हो जाएगी, वस्तु किस किस साइड खिसक जाएगी, एक्स की साइड खिसक जाएगी। तो वस्तु की क्या हो गया, स्थिति में परिवर्तन हो गया, और वस्तु किस साइड खिसकी, एक्स की साइड खिसक गई। तो ऐसा ही कुछ इसमें बताया हुआ है, देखो अब पढ़ लेते हैं इसका जो भी इन्होंने बताया है। देखो इन्होंने कहा है कि अपने पास एक डायग्राम दिया हुआ है, देखो ये रहा। उन्होंने कहा है कि इस लकड़ी का एक पिंड है, समतल मेज पर रखा है। जैसे अभी अपने डायग्राम में देखा लकड़ी का पिंड था, कहाँ था, एक समतल मेज पर था। उसमें दो धागे एक्स और वाई विपरीत सिरों से जुड़े, एक साइड एक्स धागे से बंधा है, एक साइड वाई धागे से बंधा है। अगर हम किसी बल द्वारा धागे एक्स को खींचते हैं तो पिंड दाहिनी ओर खिसकना शुरू हो गया। देखो इस तरह से कुछ पिंड था, इस साइड फोर्स लगा लिया तो इसी साइड चला जाएगा, इस साइड फोर्स क्या है, शून्य है, जीरो है, ठीक है। इस प्रकार अगर हम धागे को वाई की ओर खींचते हैं, अगर उसी प्रकार इस साइड खींच लो और इस साइड फोर्स शून्य है तो किस ओर चला जाएगा, वाई की ओर चला जाएगा। देखो अब पिंड तो पिंड बाई ओर खिसकना शुरू हो जाता है, लेकिन अगर पिंड को दोनों तरफ समान बल द्वारा खींचा जाता है, देखो अपने पास ये पिंड है, इस इस साइड समान बल लग रहा है, इस साइड समान बल लग रहा है, तो अपने उसको क्या कहेंगे, उसकी स्थिति में परिवर्तन नहीं होगा, जहाँ पे पिंड है वो वहीं का वहीं ही रहेगा, ठीक है। अब देखो इन्होंने कहा है कि जब किसी भी समान मतलब इन्होंने बल द्वारा खींचा तो पिंड की में गति नहीं होगी, एक समान स्थिर अवस्था में रहेगा। तो ऐसे बल को हम क्या कहते हैं? संतुलित बल कहते हैं, जिसमें वस्तु की स्थिति में परिवर्तन नहीं होता तथा यह गति की अवस्था को परिवर्तित नहीं करता। अब आगे देखो, गति में परिवर्तन तो नहीं हुआ। अब एक ऐसी अवस्था की कल्पना करते हैं जब जिसमें भिन्न भिन्न परिणाम के दो विपरीत बल पिंड को खींचते हैं। मतलब इस साइड अलग बल लग रहा है, इस साइड अलग बल लग रहा है। तो जिस साइड बल अधिक होगा, देखो इस अवस्था में पिंड अधिक बल वाली दिशा में खिसकना शुरू हो जाएगा। मान लो यहाँ पे दो न्यूटन का फोर्स लग रहा है, यहाँ पे चार न्यूटन का फोर्स लग रहा है। फोर्स के जो है मात्रक न्यूटन होता है। तो इस साइड अगर अपने लगा रहे हैं बल और इस साइड लगा रहे हैं तो आप नॉर्मल सी बात है, जिस साइड ज़्यादा बल लग रहा है वस्तु उसी साइड ही मूव करेगी, उसी साइड ही गति करेगी। तो इस प्रकार दोनों बल संतुलित नहीं है और असंतुलित बल पिंड के खिसकने की दिशा में कार्य करता है। मतलब जो सिंपल सी बात कहने की ये है कि संतुलित बल होगा तो वस्तु गति नहीं करेगी, विरामावस्था में रहेगी, और अगर असंतुलित बल होगा तो जिस तर, मतलब तरफ जो ज़्यादा बल लगेगा वस्तु उस ओर चली जाएगी। अब देखो अपनों ने ये डायग्राम तो देख ही लिया था, सिंपल सी बात है। अब देखो, अब उसके बाद अपनों ने एक और इसमें एग्जाम्पल दिया, और एग्जाम्पल से अच्छा समझ आता है, एक बार दोबारा देख लो कि कुछ बच्चे हैं एक बॉक्स को खुरदरे फर्श पर धकेलने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले अपने डायग्राम देख लेते हैं। देखो ये रे बच्चे हैं, क्या कर रहे हैं, ये अपने पास एक बॉक्स है, इस बॉक्स को क्या कर रहे हैं, इस फर्श पर धकेलने की कोशिश कर रहे हैं, इस साइड फोर्स लगा रहे हैं दोनों के दोनों, लेकिन नीचे से क्या लग रहा है, घर्षण बल लग रहा है। घर्षण बल क्या होता है, दो सतहों के बीच जो बल काम करता है वो क्या कहलाता है, घर्षण बल कहलाता है। मतलब खुरदरी सतह पर घर्षण बल अधिक होता है। मतलब खुरदरी सतह पे मान लो कुछ भी आप फेंक रहे हो तो वो बहुत उसकी गति कम हो जाएगी, किसके कारण, घर्षण बल के कारण। और अगर आप मतलब कोई भी चीज़ अपने पास चिकनी सतह है, उस पर कुछ चीज़ फेंक रहे हो या कुछ भी गेंद फेंक रहे हो तो वो क्या होगी, ज़्यादा गतिशील होगी बजाय किसके, खुरदरे फर्श के। तो ये यहाँ पे घर्षण काम करता है। तो और घर्षण लग रहा है इस साइड, तो दोनों बल क्या है, बराबर लग रहे हैं, तो ये इसका मान क्या हो जाएगा, संतुलित हो जाएगा। संतुलित बल लग गया तो मतलब जो डिब्बा है वो आगे की नहीं नहीं खिसकेगा। और सेकंड टाइम देखो यहाँ पे अपने क्या कर रहे हैं कि फिर से बल लगाया और इधर बल लगा लिया आपने। अब मान लो कि घर्षण बल थोड़ा कम हो गया, ये वाला बल थोड़ा ज़्यादा लग गया, तो डिब्बा क्या हो जाएगा, थोड़ा सा इस साइड खिसक जाएगा, ठीक है। और इसी यही आगे की प्रोसीजर बताया हुआ कि बराबर मात्रा में थोड़ा और ज़्यादा फोर्स लगा दिए तो डिब्बा क्या हो जाएगा, और ज़्यादा खिसक जाएगा और घर्षण बल का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। यही दिखाया, इसकी लैंग्वेज पढ़ लेते हैं अपने। देखो क्या होता है जब कुछ बच्चे एक बक्से को खुरदरे फर्श पर धकेलने की कोशिश करते हैं? यदि वे कम बल के साथ बक्से को धकेलते हैं तो बक्सा नहीं खिसकता। अभी अपनों ने बात की कि बक्सा क्यों नहीं खिसकेगा, क्योंकि उसके विपरीत कौन सा बल काम कर रहा है? घर्षण बल काम कर रहा है। देखो, क्योंकि घर्षण बल धकेलने के विपरीत दिशा में काम कर रहा है। यह घर्षण बल दोनों संपर्क सतहों के बीच उत्पन्न होता है, अर्थात बक्से के नीचे की सतह तथा फर्श की खुरदरी सतह के बीच। मैंने अभी आपको बताया कि दो सतह के बीच लग, लगता है जो बल, वो घर्षण बल होता है। यह घर्षण बल धकेलने में लगे बल को क्या कर देता है? संतुलित कर देता है और इसी वजह से बक्सा नहीं खिसकता। लेकिन फिर भी बच्चे क्या कर रहे हैं? ज़ोर से धकेलते हैं उस बक्से को, लेकिन बक्सा फिर भी क्या हो रहा है? नहीं खिसकता। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि घर्षण बल क्या है? देखो, घर्षण बल अभी भी धकेलने वाले बल को क्या कर रहा है? संतुलित कर रहा है। मतलब ये जो डिब्बा है ना, इस पे अपने जो बल लगा रहे हैं और नीचे घर्षण बल जो लगा रहे हैं ना, वो दोनों बराबर लग रहे हैं, तो इसलिए क्या हो जाता है? ये संतुलित हो जाता है और ये जो वस्तु है अपनी, ये विराम अवस्था में ही रह जाती है। और देखो, अगर बच्चे बॉक्स को ज़्यादा ज़ोर से धकेलते हैं तो धकेलने वाला घर्षण बल अधिक हो जाता है, यह असंतुलित बल का काम करता है, इसलिए बक्सा खिसकने लगता है। मतलब अपनों ने जो फोर्स अप्लाई किया वो ज़्यादा हो गया और घर्षण बल का मान क्या हो गया? कम हो गया। बल क्या हो गया? असंतुलित, और वस्तु ने क्या की? गति कर ली। उसके बाद कुछ और भी एग्जाम्पल हैं। देखो कि जब अपने साइकिल चलाते हैं तो क्या होता है, पैडल चलाना बंद कर दें तो साइकिल की गति धीमी होने लगती है। इसलिए ऐसा हो, इसलिए ऐसा होता है क्योंकि घर्षण बल जो है वो गति की विपरीत दिशा में काम करता है। मतलब सड़क पे जा रहे हो साइकिल पे तो वो खुरदरी सतह है पूरी, वहाँ पे घर्षण बल अधिक से अधिक होता है, ठीक है। आपने पैडल मार रहे हो, मतलब आप क्या कर रहे हो, अपनी तरफ से फोर्स, अपनी तरफ से बल लगा रहे हो। अगर वो बल पैडल मारना बंद कर दोगे तो बल क्या हो जाएगा, मतलब बल लगना अपनी तरफ से तो बंद हो जाएगा और घर्षण बल का मन, मान क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा और साइकिल क्या हो जाएगी अपनी, रुक जाएगी। देखो तो इस अवस्था में ऐसा प्रतीत होकर वस्तु को सतत गतिशील बनाए रखने के लिए असंतुलित बल की आवश्यकता होती है, मतलब अपने को भी फोर्स जो है वो लगाना पड़ता है। तथापि यह बिल्कुल गलत है क्योंकि वस्तु समान वेग के साथ केवल तभी गतिशील रह सकती है जब उस पर लगने वाला बाहर वाला जो बल है वो संतुलित हो। देखो जब वस्तु उसी अनुसार तभी गतिशील होगी जब अपने पैडल मारे और उधर से घर्षण बल लग रहा है, तो असंतुलित बल होगा तो उस टाइम पे क्या होगा, अपनी जो है साइकिल है वो गति करेगी, संतुलित हो जाएगा तो गति करेगी। अगर कोई बाह्य बल कार्य नहीं करता और वस्तु पर असंतुलित बल नहीं लगता तो उसके वेग में परिवर्तन, उसकी दिशा में परिवर्तन होता है। इसी प्रकार वस्तु की को त्वरित करने के लिए एक असंतुलित बल की आवश्यकता होती है। मतलब कोई यहाँ पे स्थिर वस्तु है, उसको अपनों ने गतिशील करना है तो अपने इधर से क्या करेंगे, फोर्स अप्लाई करेंगे, बल लगाएंगे तो वो क्या हो जाएगी, आगे गतिशील हो जाएगी। और ये तब तक गतिशील जब मतलब तब तक परिवर्तन होगा जब तक उस वस्तु पर कार्य करता रहेगा, तथापि बल हटा लेने पर वस्तु प्राप्त हुए वेग से गतिमान होती रहेगी। देखो आज अपने इतना ही करेंगे, ये जो गति का जो प्रथम नियम है, द्वितीय नियम है, वो अपने करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।